इधर नर्मदापुरम में सियम शिवराज सिंग चोहान ने राष्ट कवी पंडित माखनला चतुरवेदी के जन दिन पर प्रतिमापर मालयारपण कर श्रधांचली अरपित की वहीं सभा को संबोधित करते वे सियम ने सरकारी ओजनाओं की जानकारी लोगों से साजा की साथ ही खेतों को जलाने को लेकर किसानों को नसीहत दी सियम ने माखन नगर में सो करोन से भी ज़्यादा राष्ट के निर्माणकारों का लोकारपण किया और श्रिलनयास किया समारों में सांसद और विधायक भी शामिल रहे तो ये नर्मदा पुरम की तस्वीर लोगों से सरकारी और जनाओं की जानकारी भी साजा यहां पर मुखबंते शिवरा सिंग चौहान ने की है तो खेतों को जलाने पर किसानों को नसीहत दी बजपन से हम एक पुस्व की अभिलासा पढ़ते चले आ रहे हैं मुझे तोड लैना बनमाली उस पध पर तू देना फैक मात्र भुमवी पर सीस चड़ाने जिस पथ जाएं बीर अनेक ये कवी ता ये गीत किवल मध पेस में नहीं पूरे हिंदुस्तान की फिजाओं में गूजाएं पर वीर और कंट कारियों के प्रती एक आदर का भाव पैदा किया हूँ बावई का नाम माखन नगर लगा एक भारती आत्मा थे दादा माखन लाल चतुरवेदी इस धर्ती की इस माटी की सुगन्द को पूरी दुनिया में फैलाया दादा माखन लाल चतुरवेदी जी ने अधूद प्रतिवाद लेकिन इस माटी की भी यह चंता थी कि दादा माखन लाल चतुरवेदी पैदा हुए मिस माटी को प्रणाम करता हूँ दादा को प्रणाम करता हूँ राज राज में देख भासन देने नहीं आया यह गौरण दिवस क्यों मेरे बेहनों और भाईयों मदपनेज बहुत आगे बढ़ाया आप सब लोगों को बहुत मिस्तार मपतानी की ज़रूरत नहीं है मुझे जब बिजे और उदेजी बोलना है भी आप देख लो सड़क सचाई बिजली पुल पुलिया इस्कूल आज वो जिना नहीं आया और मुझे कहते हुए गर्व है कि आपके आसीरवास से विकास की दृष्टी से मदपनेज को बीमा रूराज जिसे निकालके बिग्सित राज्यों की पांथ में आज खड़ा कर दिया तो किसान को पसीने की बहतर और बहतर कीमत मिलेगी और मैं यह चाहता हूँ कि मदप्रदेश की धर्ती का इस माटी का गयूं गोल्डन ग्रेन कहला था गोल्डन ग्रेन एंपी भीट बहार इसको कहते एंपी भीट दिल्ली बंबई में कहीं का भी गयूं ओ वो भरते इसी नाम से एंपी भीट ताकि उसका आटा भी बिग्या और वो ग्यों भी बिग्या है बड़े बड़े विग्यापन देखते हैं आप टीवी में सोने जैसे दाने वो दाने कांके अपनी तो दाने हो एक बार अगर अपनी साफ पूरी दुनिया में इस्थापित हो गई तो मद्रदेश का ग्यों य झाल